Now students activity 1.7 देखते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। ये भी आपका किसका एग्जांपल है, डीकंपोजिशन का, लेकिन यहाँ पर क्या करेंगे हम, इलेक्ट्रोलिसिस करेंगे। ओके, क्या करेंगे फटाफट देखिए, इसको मैं आपको शॉर्ट में याद कराता हूँ सारी चीजें क्या क्या इसमें एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, ठीक है ना। सुनो ध्यान से, हम यहाँ पर क्या करते हैं, electro electro electrolysis electrolysis of water, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ध्यान सुनो, देखो बच्चों, इलेक्ट्रो का मतलब होता है इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से, लिसिस मतलब ब्रेक करना। तो हम क्या करेंगे, हम इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से ब्रेक करेंगे वाटर को। किसमें, किसमें ब्रेक करेंगे, जिससे वो मिलके बना है। तो वाटर कैसे मिलके बना होता है, वाटर बना होता है, वाटर किससे मिलके बना होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से। तो वापस से हमें क्या मिल जाएगा, हाइड्रोजन ऑक्सीजन। अब देखो इसमें क्या क्या याद करना है फटाफट सुनो। ये देखो, ये होता है आपका H2O, ठीक, H2O arrow लगाया, ऊपर लिखना है क्या, इलेक्ट्रोलिसिस, ठीक, बनेगा आपका क्या, ऑक्सीजन गैस, और साथ में बनेगा आपका क्या, हाइड्रोजन गैस, ठीक है। ये यहाँ पे जी लिखना है, यहाँ पे जी लिखना है, ओके, और ये हो गया आपका लिक्विड। अब इसको फटाफट पहले बैलेंस कर लेते हैं, फिर कुछ बात आपसे करते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन यहाँ पे टू है तो यहाँ पे आपको टू लगाना पड़ेगा, टू टू द फोर, यहाँ पे हो गया टू, ये लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो इसको याद क्या करना है, इसमें क्या क्या याद करना है, याद आपको ये करना है। सबसे पहले देखो हमने क्या किया, अब यहाँ से मैं आपको पढ़ के बता दूंगा क्या क्या बातें हैं। एक मग लिया, ठीक, मग में नीचे टू होल किए, मग है, मग में नीचे होल किया, होल करने के बाद हमने यहाँ टू इलेक्ट्रोड लगा दिया नीचे, ठीक है। इलेक्ट्रोड किसका होगा, ग्रेफाइट का। सुन लो, ग्रेफाइट कार्बन का एक ऐसा एलोट्रोप है जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। I repeat, graphite electricity conduct करता है, ठीक। तो यहाँ पे ग्रेफाइट के इलेक्ट्रोड हमने लगा दिए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब क्या किया, यहाँ पे लीकेज नहीं होना चाहिए, पूरा नीचे से पैक कर देंगे, ऊपर से इसमें पानी भर देंगे। पानी इस तरीके से भरेंगे कि इलेक्ट्रोड इसमें डूब जाए इस तरीके से, ठीक। अब क्या करेंगे, एक टेस्ट ट्यूब रखेंगे ये वाले इलेक्ट्रोड के ऊपर, एक टेस्ट ट्यूब रखेंगे ये वाले इलेक्ट्रोड के ऊपर, ठीक। और यहाँ इलेक्ट्रोड से वायर आएगी और सिक्स वोल्ट की बैटरी लगाना है, याद रखना सिक्स वोल्ट की डीसी बैटरी लगाना है, एसी सप्लाई हम नहीं दे सकते हैं इसमें, ठीक है। ऑल्टरनेटिंग करंट नहीं देना है, याद रखिएगा, ऑल्टरनेटिंग करंट नहीं देना है, हमको क्या देना है इसमें, डीसी करंट देना है, ठीक है ना। ऑल्टरनेटिंग करंट इसलिए नहीं देना है, ऑल्टरनेटिंग करंट की वैल्यू क्या होती है, चेंज होती रहती है, ठीक है ना। तो वो क्या करेगा, ऑल्टरनेटिंग एक बार इस डायरेक्शन में रिएक्शन ले जाएगा, इस एक बार इस डायरेक्शन में, मतलब एक बार वाटर से ऑक्सीजन हाइड्रोजन बनेगा और वापस रिवर्स डायरेक्शन में रिएक्शन जाएगी जब करंट अपनी डायरेक्शन को चेंज करेगा, ठीक है। वापस O2 और H2 से वापस आपको क्या मिल जाएगा, S2O। तो हमें ऑल्टरनेटिंग करंट इसीलिए नहीं लगाना है क्योंकि वो अपनी डायरेक्शन चेंज करता है। हमें क्या लगाना है, डायरेक्ट करंट लगाना है। डायरेक्ट करंट क्या करता है, डायरेक्ट करंट कांस्टेंट रहता है, उसकी डायरेक्शन नहीं चेंज होती है। तो डायरेक्ट करंट केवल फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन कराएगा और वाटर से आपको ऑक्सीजन हाइड्रोजन मिल जाएगा। बहरहाल आपको याद ये रखना है, सिक्स वोल्ट की डीसी बैटरी हमको यहाँ पर यूज करनी है, ठीक है। बहुत बढ़िया बात है। अब सुनो, अब बच्चों ध्यान से चेक करिए, यहाँ पर आपको याद क्या करना है। देखिए ये बैटरी का जो माइनस वाला टर्मिनल है, अगर आपकी बुक में नहीं दिख रहा है तो सुन लो ध्यान से, जो माइनस वाला टर्मिनल है उसको बोलोगे कैथोड, और जो प्लस वाला टर्मिनल है बैटरी का उसको हम बोलेंगे एनोड। इस बात को याद रखिए। वैसे तो ये टॉपिक बहुत डिटेल में डिटेल में मैं जाना नहीं चाहता हूं, ठीक है स्टूडेंट्स।
शॉर्ट में मैं आपको बताता हूं, नेगेटिव वाला जो है वो कैथोड है और पॉजिटिव वाला क्या है, एनोड है। इसको भी याद करने का तरीका है। याद करने का क्या तरीका है, आपने क्लास नाइन्थ में क्या पढ़ा था सोचो, याद क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा था कैटायन। कैटायन क्या होते थे, पॉजिटिव आयन, याद है, कैटायन होते थे पॉजिटिव आयन, ठीक है। तो कैटायन तो पॉजिटिव आयन होते थे, लेकिन जब कैथोड बोलोगे तो बैटरी में वो बन जाएगा नेगेटिव, ऐसे सोच लो, ठीक। क्लास नाइन्थ में हमने क्या पढ़ा था, एनायन। एनायन का क्या मतलब होता था, नेगेटिव आयन। तो यहाँ पे नेगेटिव आयंस को दिखाता था एनायन। तो अगर एनोड बोलोगे तो माइनस का अपोजिट हो जाएगा ना कि प्लस हो जाएगा, ऐसा सोचो। तो बैटरी में एनोड क्या हो जाएगा आपका पॉजिटिव, याद हो गया। अब सुनो, अब आपको याद ये रखना है कि यहां पर आपने क्या किया, ये ग्रेफाइट की जो रॉड्स हैं ऐसे, मतलब जो इलेक्ट्रोड है, इसमें ऐसे ऊपर से पलट के हमने क्या रखनी है, टू टेस्ट ट्यूब रख देनी है इस तरीके से, ठीक। तो जब आप टू टेस्ट ट्यूब रख दोगे तो आपको ध्यान से सुनो, कैथोड पे मिलेगी हाइड्रोजन गैस। सवाल यही आता है एग्जाम में कि कैथोड पे कौन सी गैस मिलेगी, एनोड पे कौन सी गैस मिलेगी। तो कैथोड पे मिलेगी आपको हाइड्रोजन गैस और एनोड पे मिलेगी आपको ऑक्सीजन। इसको याद करने का तरीका है, क्योंकि हम भूल जाते हैं एग्जाम में, तो हम कैसे याद करें, बहुत आसान है। सुनो, देखो ये कैथोड है, कैथोड में एच आता है, सुन लो, कैथोड में एच आता है, लेकिन एनोड में एच नहीं आता है। एच फॉर क्या, हाइड्रोजन। एच फॉर क्या होता है, हाइड्रोजन। तो कैथोड में एच आता है, इसलिए हाइड्रोजन आपको कहां मिलेगी, हाइड्रोजन मिलेगी आपको कैथोड पे। इस तरीके से याद करते हैं, ठीक। तो हाइड्रोजन आपको कहां मिलेगी, हाइड्रोजन मिलेगी आपको कौन से इलेक्ट्रोड पे, कैथोड पे। तो बचा क्या, एनोड। तो एनोड पे क्या मिल जाएगी आपको, ऑक्सीजन मिल जाएगी, ठीक है स्टूडेंट्स, ये चीज होती है। उसके बाद ध्यान से चेक करो, जब ये सेटअप आप लगाकर बैटरी को स्विच ऑन करते हो, ये स्विच है ऑन कर दिया, अब इसमें करंट फ्लो कराने के लिए अच्छी तरीके से ध्यान से चेक करो, करंट हमेशा प्लस से माइनस चलता है। कहां से चलता है, प्लस से माइनस चलता है, जिनको नहीं पता सुन ले। तो यहां से करंट आएगा ऐसे प्लस टर्मिनल से, यानी कि एनोड से, और वो कैथोड की तरफ जाना चाहता है, लेकिन यहां से करंट आएगा आएगा आएगा, इलेक्ट्रोड में भी चलेगा। अब यहां पानी आ गया, तो पानी को कंडक्टिव, पानी को भाई सर्किट ब्रेक हो गया ना भाई, ध्यान से चेक करो, यहां से करंट आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा, इलेक्ट्रोड खत्म, अब पानी आ गया। तो पानी को कंडक्टिव नेचर का बनाने के लिए पानी में कोई इलेक्ट्रोलाइट डालेंगे। I repeat, पानी को कंडक्टिव नेचर का बनाने के लिए कि पानी में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करे, पानी को कंडक्टर बनाने के लिए उसमें आप इलेक्ट्रोलाइट डालोगे। इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है, कोई एसिड हो जाएगा, जैसे इलेक्ट्रोलाइट वो सब्सटेंस होते हैं जिनको अगर हम पानी में डालते हैं और हमें फ्री आयंस मिल जाते हैं। ध्यान से सुनो, ये सब बातें नोट कर लो। इलेक्ट्रोलाइट क्या होते हैं, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइट ऐसे सब्सटेंस होंगे जिसको अगर आप पानी में डालोगे, वाटर के साथ डालोगे, ठीक है, तो आपको क्या मिलेगा, आपको फ्री आयंस मिल जाएंगे, फ्री आयंस। और याद रखिएगा फ्री आयंस आपको क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने में हेल्प करेंगे, ठीक है ना। Free ions conducts electricity, free ion conducts conducts electricity. Okay students, free ion conducts electricity. यहां से करंट आ रहा था, अब इसको पूरा कंप्लीट पाथ अगर चाहिए तो ये देखिए यहां से आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा, यहां अब पानी आ गया, तो ये पानी को कंडक्टिव नेचर का होना है, यानी कि पानी में इलेक्ट्रोलाइट डाल दो कोई, जैसे कि कोई एसिड डाल दो S two S O four, जैसे एच सी एल डाल दो, ठीक है ना। तो यहां पर हम यूज करते हैं क्या, इलेक्ट्रोलाइट, कौन सा, S two S O four. इस बात को आपको याद रखना है, ये एग्जाम में आपसे पूछेगा कि वाटर की इलेक्ट्रोलिसिस करते टाइम आप यहाँ पे एस टू एस ओ फोर क्यों डालते हो, तो जवाब है एस टू एस ओ फोर आपको फ्री आयंस देगा। कौन कौन सा आयन देगा, चेक कर लो, यहाँ पे दिखा देता हूं मैं आपको।
सल्फ्यूरिक एसिड आपको क्या क्या देगा, दो या तीन ड्रॉप इसमें एच टू एस ओ फोर डाल देना। एच टू एस ओ फोर देगा आपको हाइड्रोजन आयन और एस ओ फोर टू माइनस यानी कि सल्फेट आयन। तो ये क्या करते हैं, ये फ्री आयन है, ये कैटायन है, ये एनायन है, ये फ्री आयन्स हैं। तो ये फ्री आयन्स क्या करते होंगे, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने में हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से कंडक्टिंग पाथ ये पूरा ऐसे बन जाएगा, ये देखिए इस तरीके से, ठीक है ना। अब इस इलेक्ट्रिसिटी जो आपने सप्लाई करी है, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करने का मतलब होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी आप दे रहे हो, है ना। ओके, तो ये जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी, इस इलेक्ट्रिकल एनर्जी की हेल्प से ही ये रिएक्शन पॉसिबल हो पाती है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब आपको आई थिंक समझ में आया होगा, वाटर से क्या मिलेगा, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन कहाँ मिलेगा, कैथोड में। कैथोड क्या होता है, नेगेटिव वाला, बैटरी का नेगेटिव वाला टर्मिनल, वहां मिलेगी हाइड्रोजन। एनोड क्या होता है, पॉजिटिव टर्मिनल, वहां मिलेगी आपको ऑक्सीजन। कैथोड में एच आता है, इसलिए कैथोड पे क्या मिलेगा, हाइड्रोजन। ये सब याद करने की ट्रिक है। इतनी बात हो गई। एच टू एस ओ फोर क्यों मिलाते हैं इसमें, ताकि हमें फ्री आयंस मिल जाए, ठीक है स्टूडेंट्स, और इलेक्ट्रिसिटी अच्छे से कंडक्ट हो जाए, ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। अब सुनो, अब इसके बाद वो एग्जाम में ये पूछेगा, ध्यान से सुनो, कि आपको आपको एनोड पे जो गैस मिली है और कैथोड पे जो गैस मिली उसका रेशियो क्या है, ठीक है ना। तो यहां पर आप देख सकते हो एनोड पे जो गैस मिली वो है ऑक्सीजन, ठीक है, कॉपी में नोट लगाएंगे फटाफट। एनोड पे जो गैस मिली है वो है क्या, ऑक्सीजन। तो एनोड पे मिलने वाली गैस और कैथोड पे मिलने वाली गैस का जो रेशियो है, ठीक है ना, वो रेशियो कितना है, वो रेशियो है आपका, चेक कर लो, यहां से चेक करो, यहां से रिएक्शन से आपको चेक करना पड़ता है, ठीक है ना। देखो हाइड्रोजन के आगे टू लगा हुआ है, ऑक्सीजन के आगे कोई कोफिशिएंट नहीं तो वन मानेंगे, कोई कोफिशिएंट नहीं तो क्या मानेंगे, वन मानेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से यहां से देखिए जरा, तो ऑक्सीजन हो गया वन पार्ट और हाइड्रोजन हो गया, हाइड्रोजन के आगे टू लगा हुआ है, टू पार्ट, यानी कि ऑक्सीजन हो गया वन पार्ट, ठीक, और हाइड्रोजन हो गया कितना, टू पार्ट, ये लीजिए, यानी कि आपको ऑक्सीजन और हाइड्रोजन कितने रेशियो में मिलेगी, वन इस टू टू के रेशियो में मिलेगी। तो एनोड पे मिलने वाली गैस और कैथोड पे मिलने वाली गैस का जो रेशियो है वो कितना है, one is to two, one is to two by volume, by volume, I repeat, by volume, by volume. मतलब कि अगर आप टू लीटर वाटर लेके चले थे, कितना वाटर के आगे टू लगा ना, टू लीटर अगर आप वाटर लेके चले थे तो आपको वन लीटर क्या मिलेगी, ऑक्सीजन मिलेगी, और टू लीटर आपको क्या मिलेगी, टू लीटर आपको हाइड्रोजन मिलेगी, ठीक है ना। तो ये जो रेशियो है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का, ये बाय वॉल्यूम है, बाय मास नहीं है, बाय वॉल्यूम है, ठीक है ना। तो ये चीजें इसी तरीके से रिवर्स करके क्वेश्चन पूछ सकता है, आपको बोलेगा एग्जाम में कि ये बताओ जो कैथोड पे गैस मिलती है, इसको पलट दिया उसने, और जो एनोड पे गैस मिलती है इसका रेशियो बता दो, ठीक है ना। तो आपको कैथोड पे हाइड्रोजन मिलती है, हाइड्रोजन मिलती है कितनी, टू पार्ट, यहाँ पे टू लगा हुआ है, सो टू इज टू, और एनोड, एनोड पे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के आगे कोई नंबर नहीं लगा, वन लगा है, टू इज टू वन, यानी कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रेशियो है वो कितना है, टू इज टू वन है। इस बात को याद रखना। अब अगला सवाल आपसे पूछेगा, अगला सवाल आपसे पूछेगा ये बताओ, एक तो ये पूछ सकता है एनोड कैथोड पे मिलने वाली गैसेस का रेशियो बताओ, वन इज टू टू ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का ratio by volume, by volume one is to two, और ब्रैकेट में लिखना आपको बाय वॉल्यूम, ये भी याद रखना, बाय वॉल्यूम। ओके स्टूडेंट्स, ये भी याद रखिएगा। अगर आपको उसने रिवर्स मतलब ऐसे पलट के पूछ लिया कैथोड और एनोड पे मिलने वाली गैसेस का रेशियो, तो आपको टू इज टू वन लिखना है, यानी कि हाइड्रोजन ऑक्सीजन का रेशियो पूछ रहा है टू इज टू वन, ठीक है, बाय वॉल्यूम, बाय वॉल्यूम, ठीक है। एक तो ये बात लिखनी है।
अब आपसे सवाल ये पूछेगा, एक तो ये सवाल हो गया, दूसरा सवाल आपसे ये पूछेगा कि भाई हाइड्रोजन कहाँ मिलती है, कैथोड पे, ठीक है, ऑक्सीजन कहाँ मिलती है, एनोड पे, ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। अब क्या ये डिकम्पोजिशन का एग्जांपल है? यस सर है। एक कंपाउंड लेके चले थे, एक सब्सटेंस लेके चले थे, दो सब्सटेंस बन गए आपके, है ना, हाइड्रोजन ऑक्सीजन, टू प्रोडक्ट बन गए ये। अब अगला सवाल ये पूछेगा कि ये बताओ वाटर के इलेक्ट्रोलिसिस में जो गैसेस मिलती हैं हमको उनका रेशियो टू इस टू वन या वन इस टू टू जो भी है वो पूछेगा आपसे, कह रहा है ऐसा क्यों होता है, वाई ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए होता है जब वाटर बना होगा, सोचो जब वाटर बना होगा, वाटर कैसे बना होगा सोचो, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन से रिएक्शन करके वाटर बना होगा। तो जब वाटर बना होगा तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन ने कितने रेशियो में कंबाइन किया होगा बाय वॉल्यूम? तो जवाब है, इसको बैलेंस करो तो बात तो वही पड़ेगी ना आपकी, ये टू और यहाँ पे टू लो। तो जब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन रिएक्ट कर रहे होंगे तो वो कैसे रिएक्ट करते हैं, वन इस टू टू के रेशियो में बाय वॉल्यूम, तब वाटर बनता है। जब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन वन इस टू टू के रेशियो में कंबाइन करते हैं तब क्या बनता है, वाटर। तो वो तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन थी, उसको छोड़ दो। तो जब इसको आप इलेक्ट्रोलिसिस करके डीकंपोज करोगे, यानी कि दो पार्ट्स में ब्रेक करोगे, तो भैया जिस स्टाइल से वो बना था उसी स्टाइल से तो वो ब्रेक होगा। मतलब वाटर आपको अगेन क्या दे देगा, इसको रिवर्स ऑर्डर में जब जाएगा तो अगेन आपको वन इस टू टू के रेशियो में गैसेस देगा, यानी कि वन इस टू टू के रेशियो में आपको ऑक्सीजन और हाइड्रोजन यहाँ पर मिलेगी। अब आई थिंक आपको समझ में यहाँ पर आया होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो और क्वेश्चन यहाँ से क्या दे सकता है, ठीक है ना, क्वेश्चन आपको ये दे सकता है, सारे पॉसिबल मैं आपको क्वेश्चन यहाँ से बता रहा हूँ, है तो ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन का एग्जाम्पल, लेकिन यहाँ से सवाल अच्छे अच्छे बनाता है। जैसे कि उदाहरण के तौर पर हमने आपको दे दिया बच्चों, क्वेश्चन सुनिएगा, उसने एग्जाम में आपसे बोला क्या कि देखो बस इतना याद रखो, ऑक्सीजन जितने भी मिलेगी बाय वॉल्यूम वो हाइड्रोजन का हाफ होगा। देखो टू का हाफ कितना होता है, वन, तो हाइड्रोजन अगर उसने दे दी एट लीटर, कितनी एट लीटर, तो ऑक्सीजन कितनी मिलेगी, एट का हाफ कर दो कितना हो जाएगा, फोर लीटर। ऐसे करके सवाल एग्जाम में देता है, ठीक। और बताऊं, मान लो उसने ऑक्सीजन आपको दे दिया, तो ऑक्सीजन दे दिया मान लो टू लीटर, ऑक्सीजन दे दिया टू लीटर, तो टू का आपको डबल करना होगा, कितना हो जाएगा फोर, क्योंकि हाइड्रोजन जो है वो ऑक्सीजन का डबल होता है इस रिएक्शन में। देखो ऑक्सीजन के आगे वन है, वन का डबल टू, तो अगर ऑक्सीजन टू लीटर दे दी तो हाइड्रोजन कितनी बनेगी, हाइड्रोजन कितनी बनेगी आपका टू का डबल कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक इस तरीके से आप सवाल कर सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। आई थिंक आपको बात समझ में आई होगी। और हाँ एक चीज और याद रखिएगा, जितना हाइड्रोजन आंसर आएगा उतना ही वाटर होगा, क्योंकि वाटर के आगे भी क्या लगा हुआ है रिएक्शन में टू, इस बात का ध्यान रखिएगा। सुनो एक सवाल देते हैं आपको, ठीक। देखिए मान लीजिए बच्चों उसने क्वेश्चन में आपसे पूछा, ठीक है, एक अच्छा सवाल देते हैं हम आपको। देखिए मान लीजिए उसने क्वेश्चन में एग्जाम में दिया कि ऑक्सीजन हमें कितनी मिल रही है वाटर के इलेक्ट्रोलिसिस में, वाटर के इलेक्ट्रोलिसिस करने पर एनोड पे हमें ऑक्सीजन मिल रही फाइव लीटर, कितनी फाइव लीटर। लो अब बताओ हाइड्रोजन कितना मिलेगा, वाटर कितना लिया होगा। तो जवाब है फाइव लीटर अगर ऑक्सीजन मिल रही है, ठीक है, तो फाइव टू ज़ा टेन होता है, यानी कि टेन लीटर हाइड्रोजन मिलेगी, और पानी कितना होगा उतना ही होगा जितना हाइड्रोजन है, यानी कि टेन लीटर आपको क्या मिला होगा पानी, मतलब टेन लीटर पानी हम लेके चले होंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये बात है, ध्यान रखिएगा, ओके। अब आई थिंक आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, ओके। नाउ अब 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 हाँ एक सवाल और, एक सवाल इस तरीके से देता है, ठीक है, सारे सवाल जो पॉसिबल है मैं आपको बता दे रहा हूँ। एक सवाल इस तरीके से देता है, क्या करेगा आपको, आपको हाइड्रोजन का वॉल्यूम दे देगा एग्जाम में। मान लो हाइड्रोजन का वॉल्यूम दे दिया उसने, मान लो मान लो मान लो मान लो एट लीटर, लो कहेगा कि एट लीटर कैथोड पे हाइड्रोजन मिल रहा है, ठीक। और सुनो, अब आपसे ये पूछेगा कि हमने कितना, हमने पानी कितना लिया था, पानी लिया था हमने टेन लीटर, लो पानी कितना लिया है टेन लीटर। तो अब आपको ये सोचना है, सवाल ये पूछेगा कि ऑक्सीजन कितना बनेगा और आपको ये सोचना है क्या पूरा पानी कंज्यूम हो जाएगा। नो सर, मैंने आपको बताया ना, जितना हाइड्रोजन उतना ही पानी लगेगा। तो उन्होंने पानी तो कितना लिया टेन लीटर, लेकिन यूटिलाइज कितना होगा उतना ही जितना हाइड्रोजन बनता है। तो इसमें से टेन लीटर पानी में से एट लीटर यूटिलाइज हो जाएगा और टू लीटर एज इट is रहेगा। टू लीटर पानी पानी जैसा रहेगा, एट में से टू चला गया भाई, वो रिएक्ट नहीं करेगा, उसमें कोई रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है। एट लीटर पानी और ऑक्सीजन कितना बच जाएगा, हाइड्रोजन का हाफ, यानी कि फोर लीटर। इतने सवाल आपके एग्जाम में आते हैं। ओके स्टूडेंट्स, चलो अब देखो यहां से पढ़ लो जरा क्या कह रहा है आपको, ठीक। कह रहा है कि take a plastic mug, drill two holes at its base and fit rubber stoppers in the hole. Hole के नीचे रबर स्टॉपर स्टॉपर फिट कर दिया। Insert carbon electrode in these rubber stoppers as shown in the figure, ठीक है। इस रबर स्टॉपर में कार्बन के इलेक्ट्रोड लगा दो, जिसको हम, जो कि ग्रेफाइट के इलेक्ट्रोड होते हैं। कह रहा connect these electrode to a six volt battery, six volt battery DC से कनेक्ट कर दो। कह रहा fill the mug with the water such that the electrodes are immersed. Okay, add a few drops of dilute sulphuric acid, ठीक है। पानी भर दो इस तरीके से कि इलेक्ट्रोड डूब जाए पानी में, क्योंकि इलेक्ट्रोड पे ही रिएक्शन होती है, ध्यान से सुन लीजिए, ठीक। हम उतना डिटेल में नहीं जा रहे हैं, ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन होती है, छोड़िए उसको, ठीक। और sulphuric acid, okay student, sulphuric acid क्यों डाला, क्योंकि वो एक इलेक्ट्रोलाइट है, वो क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने में हेल्प करेगा, फ्री आयंस देगा, एच प्लस आयन और S O four two minus, hydrogen ion, sulphate ion, ठीक है। अब उसके बाद कह रहा है कि take two test tube filled with water and invert them over the carbon electrode, ठीक है। दो टेस्ट ट्यूब लेके ऐसा पलट के इस कार्बन इलेक्ट्रोड के ऊपर रख दो। अब होगा क्या, switch on the current and leave the apparatus and disturb for some time, switch on करके छोड़ दो। कह रहा है you will observe the formation of the bubbles at both the electrode, these bubble displaces the test tube. Okay students, these these bubbles displaces the test tube. हाँ, अब टेस्ट ट्यूब में थोड़ा सा आपको मोशन दिखाई पड़ेगा, ठीक है। वो क्यों हो रहा है मैं आपको बता दूं बच्चों, ध्यान से चेक करो। <clears throat> मोशन होगा, I am I am very sorry. These displace these bubbles displaces water in the test tube. अब देखो होगा क्या, जब तक ये रिएक्शन नहीं स्टार्ट हुई थी पूरी टेस्ट ट्यूब पानी से भरी हुई थी, लेकिन अब गैस के बबल बन रहे हैं, इधर बन रही है ऑक्सीजन, उधर बन रही है हाइड्रोजन, कैथोड पे हाइड्रोजन, एनोड पे ऑक्सीजन, ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं। तो क्या करेंगे, क्या करेंगे, ऊपर अपनी जगह बनाएंगे, पानी को नीचे ढकेलेंगे प्रेशर से। भाई गैस प्रेशर लगाती है, गैस हल्की होती है, गैस ऊपर आएगी, पानी को धक्का देगी, पानी को धक्का देगी, अपनी जगह बनाएगी, ठीक। यानी कि वो वाटर को क्या कर रही है, डिस्प्लेस कर रही है। जो पानी पहले इस टेस्ट ट्यूब में था उसको डिस्प्लेस कर देगी। तो यहाँ आप ऑक्सीजन अपनी जगह बना लेगी और यहाँ हाइड्रोजन, और पानी ऐसे नीचे दब जाएगा, ठीक। यही बात लिखी हुई आपकी किताब में। कह रहा है is the volume of the gases collected the same in both the test tube? No sir, आप ध्यान से चेक करो, आपके NCERT वाले डायग्राम में इसको जितना दिखाया है ऑक्सीजन को, उसका डबल यहां दिखाया है, ये देखिए, यानी कि ऑक्सीजन वन पार्ट और हाइड्रोजन Two part by volume, by volume याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है। कह रहा once the test tube are filled with the respective gases remove them carefully. कह रहा है कि जब रिएक्शन आपको लगभग लगभग थोड़ा टाइम के लिए आपको लगे कि हाँ भाई हो गई है, काम भर की गैसेस यहाँ पे हो गई है, तो कह रहा बहुत आराम से टेस्ट ट्यूब को निकाल के लाओ। आराम से निकालने का मतलब ऐसे उठाओ, थंब लगा लो आगे, ये टेस्ट ट्यूब है और ऐसे थंब लगा लो। थंब क्यों लगा लो आगे? थंब इसलिए लगा लो कहीं ऑक्सीजन गैस या हाइड्रोजन गैस निकल ना जाए। ये थंब ले लिया, अब क्या करोगे, अब क्या करोगे, कह रहा है test these gases one by one, bringing a burning candle close to the mouth of the test tubes. Okay, अब ये टेस्ट ट्यूब में हाइड्रोजन है, इसमें ऑक्सीजन है, इसको बर्निंग कैंडल के पास ले जाओ, ऑक्सीजन को ले जाओगे बर्निंग कैंडल के पास, ऑक्सीजन क्या करती है, कंबशन में हेल्प करती है, कैंडल और तेजी से जलने लगेगी। सुन लो ध्यान से, कोई साउंड नहीं आएगा। ये देखो, ये क्या है, कैंडल है, ठीक। ये ऑक्सीजन वाली टेस्ट ट्यूब इसके पास लाओगे, मान लो ये टेस्ट ट्यूब है और इसमें क्या है, मान लो ऑक्सीजन है, जैसे ही लाओगे इसका फ्लेम बढ़ जाएगा क्योंकि ऑक्सीजन कंबशन में हेल्प करती है। नो साउंड, कोई साउंड नहीं आएगा, नो साउंड। कैंडल और तेजी से जलने लगेगी, उसका फ्लेम और बढ़ जाएगा क्योंकि ऑक्सीजन क्या करती है, बर्निंग में हेल्प करती है, ठीक। अब इसी कैंडल के बाद जब दूसरी टेस्ट ट्यूब लाएंगे, कौन सी, जिसमें क्या है, हाइड्रोजन है, ठीक, तो क्या होगा, यहां पे बर्निंग तो होगी और कैंडल बर्निंग होगी यहां पे भी, लेकिन हाइड्रोजन गैस जब बर्न होगा तो पॉप साउंड के साथ बर्न होगा। सुन लो ध्यान से, पॉप साउंड कैसा होता है, सुनो, ऐसा साउंड आएगा, ऐसा साउंड आएगा, ठीक है बच्चों। तो ये हाइड्रोजन जो है वो कैसे बर्न करेगी, पॉप साउंड के साथ। कैसे, पॉप साउंड के साथ। और कैंडल क्या हो जाएगी, कैंडल बुझ जाएगी आपकी, क्योंकि साउंड एनर्जी की हेल्प वजह से वो फ्लेम डिस्टर्ब हो जाएगा, तो कैंडल, भाई साउंड इतनी तेज निकल रहा है, जैसे मैं, जैसे आपने देखा होगा बॉम्ब दगाते हो तो कैंडल बुझ जाती है ना, तो वही चीज़ है, पॉप साउंड इतना तेज़ होगा कि ये कैंडल क्या हो सकती है, बुझ भी सकती है, डिपेंड करता है, बहुत तेज़ बहुत ज़्यादा गैस है तो पॉप साउंड ज़्यादा होगा तो बुझ जाएगी। तो ये बहरहाल आपको ये लिखना है कि हाइड्रोजन गैस जो है वो क्या होता है, पॉप साउंड के साथ बर्न करता है। मतलब जहाँ पर टू वॉल्यूम वाली गैस थी, जहाँ पर टू पार्ट्स था वो पॉप साउंड के साथ, जहाँ वन पार्ट था वो नॉर्मल क्या करेगी, बर्निंग में हेल्प करती है। इसका मतलब वन पार्ट वाली ऑक्सीजन है और टू पार्ट वाली क्या है, हाइड्रोजन है, ठीक। चलो, कह रहा which gas is present in test tube, मैंने आपको बता दिया, ठीक है, कौन सी टेस्ट ट्यूब में कौन सी गैस है। ओके, तो ये हो गया आपका, और इसमें कोई क्वेश्चन नहीं। चलिए बढ़ते हैं आगे।